हम फिंचेस के बारे में बात करेंगे। Zebra finches की बहुत सारी टाइप्स होती हैं, तो जो जो से मेरे पास हैं आज वो सब मैं आपको दिखाऊंगा और उनकी आपको बताऊंगा कि उनकी प्राइसेस वगैरह क्या हैं और उनकी जो मतलब कि उनका रियल नेम जो यूज़ करते हैं वो क्या है।
वालेकुम भाई।
वालेकुम सलाम भाईजान।
भाई हम आपके पास आए हैं फिंचेस के बारे में जानने के लिए, उनकी डिटेल के कितनी किस्में होती हैं, कौन कौन से कलर होते हैं और प्राइस क्या होती है।
जी माशाल्लाह, वैसे तो बहुत सारी किस्में होती हैं लेकिन उनमें से कुछ मेरे पास पड़ी हैं तो वो मैं आपको दिखाता हूँ।
जी जी। जी आए।
आइए चलिए ज़रा, मैं पकड़ के ज़रा इस बॉक्स में ले आया हूँ सब में से एक एक दो दो, ठीक है? तो मैं आपको बारी बारी पकड़ के दिखाता हूँ
ठीक है, उनकी प्राइस भी बता दीजिएगा कितने की है और कितने।
उनका नाम वगैरह।
जी जी सब कुछ।
हाँ जी, मैं इंशाल्लाह पूरी डिटेल देने की कोशिश करूँगा। इसके इसको रेड फिंच बोलते हैं हम। ये अग्रेसिव बिल्कुल भी नहीं होती, माशाल्लाह बड़ी खूबसूरत होती है। इसकी कीमत जो है तकरीबन सिर्फ सर्दियाँ हैं इस वजह से हज़ार और दो हज़ार का पेयर मिल रहा है, जबकि हज़ार का पेयर मिल जाता है, जबकि जैसे ही सीज़न ऑफ होता है मतलब गर्मियाँ स्टार्ट होती हैं तो ये हमें तकरीबन पंद्रह सौ, सत्रह सौ, अठारह सौ तक इनका पेयर मिल देखने को मिलता है। सेकंड नंबर पे हम बात करेंगे अपनी वाइट फिंच के बारे में। आप देखें, ये अग्रेसिव होती है थोड़ी सी, ये वाइट फिंच है। इसकी प्राइस भी तकरीबन हज़ार रुपया होती है, हज़ार रुपया पेयर सर्दियों में, जबकि गर्मियों में इसकी कीमत तकरीबन हो जाती है पंद्रह सौ से सत्रह सौ तक। अच्छा जी, उसके बाद हम बात करेंगे क्वीनलैंड इजाबेल इसे कहते हैं। इसकी कीमत तकरीबन पंद्रह सौ तक पेयर होती है। और ये माशाल्लाह मैं आपको पूरे दिखाता हूँ, इसके परवर देखिए आप, ये माशाल्लाह बहुत एक्टिव और तेज़ होती है। वो बाहर से कलर देखिए इसका।
और अली भाई इसकी प्राइस कितनी होती है, कितने में मिल जाए?
इसकी प्राइस तकरीबन पंद्रह सौ तक पेयर होती है, मैंने आपको पहले बता दिया, आपने शायद सुना ही नहीं। आ, और इसका नाम होता है क्वीनलैंड इजाबेल। अब आ रही है हमारी सबसे महंगी और ख़ूबसूरत फिंच के आ, आपके सामने आ, लाने की, तो आप ज़रा दिल थाम के बैठिए। ये माशाल्लाह, ये देखिए,
माशाल्लाह।
आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है। इसके पर देखिए और इसका पूरा पूरा आप फेस दिखाता हूँ आपको।
इसकी कीमत तकरीबन एक पीस की आजकल मार्केट में चार हज़ार चल रही है, जबकि ये फुल अडल्ट पीस है। और आप देख सकते हैं इसका जो कलर फुल हो गया, जो हेड है वो रेड हो गया और इसकी चेस्ट आप देख सकते हैं बिल्कुल वाइट हो गई है, जबकि बैक की कलर इसका येलो है, इसको लटीनो भी हम कहते हैं। और इसकी कीमत तकरीबन तकरीबन अभी जो फुल पेयर की चल रही है चौदह से पंद्रह हज़ार रुपया आम चल रही है, ठीक है। लोग सत्रह हज़ार अठारह हज़ार तक भी इसको ले रहे हैं, जबकि ये मार्केट में शॉर्ट हुई पड़ी है और इस टाइम हर बंदा इसको मांग रहा है। तो चार हज़ार का पेयर, मतलब चार हज़ार का पर पीस इसका भी बच्चा सेल हो। इसके बाद हम बात करेंगे Zebra फिंच की। इसको फ़ान कहते हैं, इसका नाम फ़ान होता है। ये भी पंद्रह सौ तक पेयर मिलता था, लेकिन अभी मार्केट लो होने की वजह से आठ सौ हज़ार तक भी ये सेल हो रहा है। आप देख सकते हैं गौर से, इसकी चेस्ट बिल्कुल वाइट है, जबकि इसके जो पर हैं वो ग्रे कलर के हैं और डार्क ग्रे है। और जबकि इसकी चोंच, ये एक मेल पकड़ा है मैंने, आप देख सकते हैं इसकी गौर के चोंच बिल्कुल मतलब कि डार्क हुई पड़ी है। जब ऐसे आपको शायद ना भी समझ आए, लेकिन जब मैं फ़ीमेल इसके साथ लेके आके पकड़ूंगा तो तब आपको समझ आ जाएगी। मतलब ये एक मेल है और वो फीमेल है, साफ फ़र्क समझ आ जाएगा आप लोगों को। फाइट नहीं कर रही। <laughs> माशाल्लाह, आप देख सकते हैं कितनी खूबसूरत है। ये आप देख सकते हैं कि बेबी है ये Zebra finches का, और ये ज़रा भी अग्रेसिव नहीं है, बहुत ही मतलब आ, मासूम सा बेबी है। आ, इसकी चोंच आप देख सकते हैं, चोंच से ही साफ रहता हुआ गुस्सा आ गया साथ ही, मैंने बोला शांत स्वभाव है, मतलब कि गुस्सा नहीं करता, साथ ही गुस्सा आ गया उसे।
आपने उसकी तौहीन कर दी है।
हाँ तो भाई आ, ये जो है आप देख सकते हैं इसकी चोंच थोड़ी थोड़ी ब्लैक है, ये अभी बेबी है, ये अभी फुल मतलब कि नहीं हुआ। तो ये इसी सीज़न की ब्रीड है, आप इसके पर वर देखिए।
इसकी कितनी प्राइस होगी इस टाइम?
इस टाइम ये सात सौ आठ सौ का पेयर जा रहा है, मतलब कि बहुत ही कम प्राइस है। अभी तो Zebra finches रखने का मतलब कि रिवाज ही ख़त्म हो जाएगा मुझे लग रहा है। <laughs> गुस्से वाला है बड़ा दादा। यहाँ गौर से अगर आपको नज़र आ रहा है तो ये है मेरे हाथ में एक मेल पकड़ा हुआ है और आपको इसकी पहचान अभी तो नहीं होगी शायद, लेकिन मैं फ़ीमेल जैसे इसके साथ करूँगा तो आपने पहचान करके बतानी है। ये फ़ीमेल है जी, क्लियर नज़र आ रही है आप दोनों को ये?
जी जी।
ये जी आप देख सकते,
इसकी आप देख सकते हैं इसकी चूंच क्या है ना, जो उसका कलर ज़्यादा डार्क है।
हाँ इसकी चोंच जो है ना ये वाले की, ये ये वाले की, इसकी चोंच डार्क है, जबकि इसकी थोड़ी सी मतलब डिम है। और ये काटने को दौड़ती है ये, आ, इसकी डिम है थोड़ी सी। आ, तो ये जो है ये फीमेल है और जबकि ये एक मेल है, तो आप इनकी पहचान ऐसे इजीली कर सकते हैं। <laughs> अच्छा जी, ये हमारी फिंच है, इसका नाम आपने बताना है, कमेंट्स में बताइए ये कौन सी फिंच है।
आपने रिसर्च करनी है इसके ऊपर, ठीक है। एक इसके बारे में मैं आपको एक हिंट दे देता हूँ कि ये जो फिंच है सबसे ज़्यादा जो ब्रीडर्स होते हैं जिन्होंने गोल्डन फिंचेस रखी हैं, महंगी महंगी स्टार फिंचेस रखी हुई हैं, तो वो अपने पास इसको लाजमी रखते हैं। ये ब्रीडिंग मतलब कि अंडे किसी के भी पड़े हैं, इसको छोड़ दो, ये जाके ऊपर बैठ जाएगी और बच्चे निकाल लेगी और बड़े अच्छे से पालती है ये। इसलिए ये बड़ी मतलब फेमस है इस मामले में कि ये इसकी प्राइस बिल्कुल लो होती है, ठीक है।
इसकी कितनी प्राइस हो सकती है?
नाम मैं नहीं बता रहा इसका।
यानी कि जैसे वो मुर्गियों का हिसाब होता है उसके नीचे जिसके मर्जी अंडे रखते हैं, कबूतर वगैरह।
हाँ वैसे ये उनमें ऐसे ही है ये <laughs> समझ लें आप, ठीक है।
जी जी ठीक है अली भाई।
तो इसका नाम कमेंट्स में आप लोगों ने बताना है। तो अभी हम बात करने वाले हैं ये इस Gouldiyan के बारे में। ये Gouldiyan, हाँ ये गुस नहीं वैसे थकी हुई है शायद ये, क्योंकि इसे पकड़ते हुए थक गई है थोड़ा सा।
अग्रेसिव लग रही है ये काफ़ी।
ओए ओए रुको रुको। अच्छा जी, मैं आपको जल्दी जल्दी से इसे दिखा देता हूँ पूरा, फिर इनको मैं अपने घर में छोड़ूँ। ये उदास हो रही हैं। ये आप देख सकते हैं इसकी जो चेस्ट है बिल्कुल ओए ओए काट रही है, ओए ओए काट दिया ओए, बहुत बहुत अग्रेसिव है यार ये, ये काट रही है और फुल ज़ोर से काट रही है, आप देख सकते ओए ये बहुत गुस्से में है।
अग्रेसिव हो रही है, आपने उसको घर से क्यों अलग किया हुआ है?
नहीं बच्चे, अच्छा जी, तो अब इसकी चेस्ट आप देख सकते हैं बिल्कुल पर्पल कलर की है, बाकी कलर येलो है, जबकि इसका हेड जो होगा वो भी आ, मतलब कि ब्लू हो जाएगा। तो ये अभी थोड़ा सा मतलब जवान है <laughs> मतलब अभी अडल्ट पूरी नहीं हुई है, मतलब बच्चे बच्चे में शुमार कर सकते हैं, लेकिन कलर आ रहा है, मतलब कि इसकी एज छः से सात मंथ के आसपास है।
और अली भाई इसकी भी क्या प्राइस है, कितने में मिल जाएगी?
इसकी प्राइस जो है ये चार हज़ार का पट्टा मिल रहा है इसका, ठीक है, जबकि फुल पेयर जो है बारह से पंद्रह हज़ार के बीच में मिल रहा है आपको, जो कि ब्रीडर पेयर है। तो अभी हम फिंचेस को उनके घर वापस छोड़ रहे हैं, ठीक है। फिंचेस की डिटेल आपको समझ आ गई, और कोई क्वेश्चन जो रहता हो वो आप मेरे से काउंटर क्वेश्चन कर सकते हैं, कमेंट्स में पूछ सकते हैं। आ, इनकी ब्रीडिंग का भी अभी इसके बाद मैं बताता हूँ, इनको पहले छोड़ दें, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ कि इनको ब्रीडिंग के लिए क्या करना चाहिए।
जी भाई ये क्या चीज़ है?
यार ये कंगनी है, ठीक है। आ, पहले तो मैं रेड और वाइट दोनों लेके आता हूँ मिक्स, ठीक है। तो अभी मेरे पास ये सिर्फ वाइट पड़ी है। तो इसमें ऐसे है कि ब्रीडिंग के लिए जो सबसे मतलब बेस्ट चीज़ है ना, तो वो इनको अंडा ना हर मतलब वीक में एक साथ दो दफ़ा अंडा इसके साथ ना बिल्कुल मिक्स करके इसमें, ठीक है, थोड़ी सी इतनी सी ले लें आप, ठीक है, मतलब पाइया एक, एक पाव तकरीबन, और उसमें अंडा फुल मिक्स कर दें।
जी जी।
उसकी जो अंडे के वो अंदर जर्दी होती है ना, उसको फुल मतलब इसके साथ मिक्स कर दें, ठीक है।
जी जी।
मिक्स करने के बाद इनको डाल दें, तो इंशाल्लाह एक डेढ़ हफ्ते दो हफ्ते में ये ब्रीडिंग कर लेंगे।